हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे चैनल SSC GK HUB में स्वागत है। मैं हूं उदय शंकर। बच्चों, आज की इस वीडियो सेशन में हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू के ऊपर बात करेंगे जो कि CRENT AFFAIRS से संबंधित होंगे। 2023 के जो CRENT AFFAIRS हैं उनमें हम लोग खेल कूद और पुरस्कार से रिलेटेड आज हम लोग एमसीक्यू को देखेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को देखेंगे जो कि संख्या 40 में होंगे। आज हम लोग टोटल 40 एमसीक्यू को देखने वाले हैं जो कि पुरस्कार और खेलकूद से रिलेटेड होंगे। बच्चों, इसको बनाने से पहले जो 2023 का जो लेखा जोखा नाम का जो वीडियो है आपके सामने, आप अगर वीडियो सेशन में जाइएगा तो आपको आ, वीडियो नंबर 1 और वीडियो नंबर 2 प्राप्त होंगे। पहले आप उसको देख लीजिए, फिर आप इस वीडियो से जुड़े इस वीडियो में मौजूद आप एमसीक्यू को बनाइए। ये आपके एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं। पहले आप इसको पॉज करके पहले आप खुद से बनाइए, स्वयं आकलन जरूरी है, और इसके बाद आप अपने आंसर को हमारे आंसर से एक बार मैच कर लीजिए। चलिए देखते हैं पहला आज का एमसीक्यू क्या है। पहला सवाल क्या है, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल का आयोजन किस राज्य में किया गया? ठीक है ना, सवाल पूछ रहा है कि सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल का आयोजन किस राज्य में किया गया। चलिए ऑप्शंस आपके सामने है, बिहार, गोवा, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश। इसमें से किसी एक राज्य ने सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल का आयोजन किया है अपने यहां, और वो स्टेट है गोवा। ठीक है ना, गोवा पहली बार किसी राष्ट्रीय खेल का आयोजन किया है। महाराष्ट्र से रिलेटेड इसमें इंपॉर्टेंट बात क्या है, इस राष्ट्रीय खेल में सर्वाधिक जो पदक जीतने वाला जो राज्य है वो महाराष्ट्र है। देखिए यही इसी प्रश्न में एक प्रश्न हम लोग और ऐड कर रहे हैं कि जो सैंतीसवीं जो राष्ट्रीय खेल में सर्वाधिक पदक किस राज्य ने जीता है तो वो महाराष्ट्र है। हाईएस्ट ये मेडल्स को इसने पाया है, हाईएस्ट मेडल्स पाया है और मेडल टैली में ये फर्स्ट पोजीशन गेन किया है। ठीक है, लेकिन जो आयोजन का जो काम किया है वो गोवा किया है। तो सवाल हमारा आयोजन से रिलेटेड है, हमारा वन का राइट आंसर हमारा बी होने वाला है। आते क्वेश्चन नंबर सेकंड में, सवाल क्या कर रहा है कि कह रहा है किस आयरिश लेखक ने उपन्यास पैगंबर सॉन्ग, जिसको आप इंग्लिश में प्रॉफिट सॉन्ग भी कहते हैं, के लिए बुकर पुरस्कार 2023 जीता है। ठीक है ना, इसमें से उस राइटर को पहचानना है, चुनना है जो कि प्रॉफिट सॉन्ग का लेखक है। चलिए ऑप्शन में क्या क्या है, जॉन फासे, चेतना मारू, लुइस ग्लुक और पॉल लिंच। ठीक है ना, इसमें जो राइटर है वो आयरिश मूल का है और उसने बुकर अवार्ड 2023 को जीता है और वो है पॉल लिंच, और वो है पॉल लिंच। जॉन फॉसे जो है ना, ये इनको मिला है, नोबेल अवार्ड मिला है, ये बुकर अवार्ड इनको नहीं मिला, इनको नोबेल अवार्ड मिला है, ठीक है ना, साहित्य के फील्ड में।
इनको साहित्य के फील्ड में नोबेल अवार्ड मिला है, आप ऐसे समझें। तो चलिए एक हमारा ऑप्शन ये भी काम करेगा कि जॉन फासे को क्या मिला है, तो ये नोबेल अवार्ड इनको मिला है 2023 के लिए साहित्य के फील्ड में, जबकि पॉल लिंच को बुकर अवार्ड मिला है 2023 के लिए, ठीक है ना। चलिए, तो अवार्ड से रिलेटेड सवाल आपको जरूर देखने को मिलेंगे, ये सभी के सभी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या है, सवाल कर रहा है कि ICC one day world cup, ठीक है ना, 2027 का आयोजन निम्न में से किस एक देश में नहीं होगा। चलिए, तो उस देश को चुनना है जिस देश में है ना 2027 का है ना ICC one day world cup आयोजित नहीं होने वाले हैं। ऑप्शन में क्या है, केन्या, नामीबिया, दक्षिण अफ्रीका और जिम्बाब्वे। देखिए इसमें जो राइट आंसर होना चाहिए वो आपका केन्या होना चाहिए, ठीक है ना, उसमें राइट आंसर केन्या होना चाहिए। ये जो तीन देश आप जो देख रहे हैं, नामीबिया, दक्षिण अफ्रीका और जिम्बाब्वे, ये तीन देश मिल करके 2027 का ये आईसीसी वर्ल्ड कप आयोजित करेंगे। आईसीसी वर्ल्ड कप आयोजित करेंगे तीन देश मिल करके। जबकि 2023 में आयोजन किसके द्वारा हुआ था, तो इंडिया के द्वारा, और ये चार साल पर होने वाला ये इवेंट है। तो अगला हमारा कब होने वाला है, 2027 में होने वाला है, जिसकी मेजबानी नामीबिया करेंगे, दक्षिण अफ्रीका करेंगे और जिम्बाब्वे करेंगे। तो इसमें से कौन सा देश आयोजन नहीं करेगा, वो होगा केन्या। इसका मतलब है कि हमारा थ्री का राइट आंसर क्या होने वाला है, हमारा थ्री का राइट आंसर ए होने वाला है। आते क्वेश्चन नंबर फोर में, निम्न में से कौन सी ट्रॉफी भारतीय क्रिकेट, भारतीय घरेलू क्रिकेट का टी ट्वेंटी प्रारूप है? मतलब कि मोटे मोटे शब्दों में ये कहें कि किस ट्रॉफी में 20-20 ओवर के खेल खेले जाते हैं, ठीक है ना। चलिए, Vijay Hazare trophy, Syed Mushtaq Ali trophy, Duleep trophy और रणजी ट्रॉफी। किस ट्रॉफी में जो मैच होते हैं वो 20 ओवर वाले होते हैं? तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, ठीक है ना। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जो होते हैं ये 20 ओवर के होते हैं, जबकि जो विजय हजारे ट्रॉफी जो होता है ये 50 ओवर के गेम होते हैं इसमें, ठीक है ना। तो चलिए, तो ये सीमित ओवर वाले ये दो ट्रॉफी हैं, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 20 ओवर के और विजय हजारे ट्रॉफी 50 ओवर के। आपका सवाल 20 ओवर वाले ट्रॉफी से है, इसका मतलब है कि हमारा फोर का राइट आंसर क्या होने वाला है, फोर का राइट आंसर हमारा बी होने वाला है। आते हैं नंबर फाइव में, किस टीम ने विजय हजारे ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है? चलिए, विजय हजारे ट्रॉफी 2023 का खिताब किसने जीता है? राजस्थान, हरियाणा, पंजाब और बड़ौदा। इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो होना चाहिए हरियाणा। हरियाणा विजेता है और इसमें जो उप विजेता आप ऐसे समझ लीजिए या किसको हरा करके विजेता बना है तो वह राजस्थान, यानी कि राजस्थान रनर्स रनर्स रहा है, राजस्थान उप विजेता रहा है, जबकि विजेता जो टीम है वो हरियाणा है। यानी कि हमारा फाइव का राइट आंसर हमारा क्या होने वाला है, बी होने वाला है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहते हैं कि किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म का राष्ट्रीय पुरस्कार जीता है? चलिए, पुष्पा, रॉकेटरी, गंगूबाई काठियावाड़ी और मिमी। इसमें से एक फिल्म जो है वो सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड जीता है राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में। चलिए, तो इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो रॉकेटरी होना चाहिए, ठीक है ना। रॉकेटरी का पूरा नाम क्या? रॉकेटरी द नाम्बी इफेक्ट, पूरा नाम इसका इस तरह से है, रॉकेटरी द नाम्बी इफेक्ट। चलिए, है ना, इसके जो डायरेक्टर हैं, इसके जो निर्देशक हैं वो कौन है? तो एम माधवन। इसके जो निर्देशक हैं वो है एम माधवन। चलिए, इसके बारे में कुछ और हम लोग इंफॉर्मेशन ले लेते हैं। रॉकेटरी फिल्म किसके ऊपर बना हुआ है? ये इसरो के साइंटिस्ट, जो भूतपूर्व जो साइंटिस्ट थे जिनका नाम था नाम्बी नारायण, इनका जो नाम था वो क्या था? नाम्बी नारायण इनका नाम था, ठीक है ना। इन पर कई तरह के चार्जेस लगाए गए थे, खुफिया चार्जेस लगाए गए थे इन पर, इन्होंने जासूसी किया था, ऐसा इन पर चार्ज लगा था। नाम्बी है ना नारायण पर ऐसा चार्ज लगाया गया था कि इन्होंने है ना इसरो के लिए खुफियागिरी का काम किया है, ठीक है। खुफिया आरोप में इनको फंसाया गया था, बाद में सुप्रीम कोर्ट ने इनको क्लीन चिट दे दिया। तो जो रॉकेटरी फिल्म है इनको, इसको बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया है। चलिए, तो हमारा सिक्स का राइट आंसर क्या होना चाहिए? बी होना चाहिए। बच्चों, आप इन प्रश्नों को खुद से बनाइए, वीडियो को पॉज कर लीजिए, क्योंकि यहां तो वीडियो तेजी से भागेगा, क्योंकि हमें टोटल 40 हमें एमसीक्यू करना है, हमको वीडियो लंबा भी नहीं ले जाना है। तो इस हिसाब से आप जो है अपने तरीके से वीडियो को पॉज कर ले, इसके बाद इसको बनाए और इसके बाद आप अपने आंसर को हमारे आंसर से एक बार मिलान कर ले। आइए नंबर सेवन में करें कि वर्ष 2023 के शांति नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? शांति नोबेल पुरस्कार किसको मिला है? चलिए, दलाई लामा, अरुंधति राय, नरगिस मोहम्मदी और सुनीता कृष्णन। इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो नरगिस मोहम्मदी होना चाहिए। ये ईरान के हैं नरगिस मोहम्मदी, जिन्होंने वहां के महिलाओं के उत्पीड़न के खिलाफ इन्होंने काम किया है और इसी वजह से इनको 2023 का शांति नोबेल शांति अवार्ड दिया गया है, ठीक है। तो हमारा राइट आंसर क्या होना चाहिए? राइट आंसर सेवन का आंसर सी होना चाहिए। आइए क्वेश्चन नंबर एट में करें कि Dada Saheb Phalke life time achievement award से किसे सम्मानित किया गया? 2023 में दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसको दिया गया? अगर संक्षेप में पूछे तो ऐसे, रेखा को, जया बच्चन को, वहीदा रहमान को और धर्मेंद्र को। किसको है ना दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2023 सम्मानित किया गया है, से सम्मानित किया गया है? राइट आंसर होना चाहिए वहीदा रहमान, ठीक है ना। राइट आंसर होना चाहिए वहीदा रहमान। एट का आंसर सी होगा। आइएगा नंबर नाइन में आइएगा, वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? चलिए ऑप्शन में है रोहित यादव, नीरज चोपड़ा, डीपी मनु और किशोर जेना। इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो नीरज चोपड़ा होना चाहिए, ठीक है ना बच्चों, इसका राइट आंसर नीरज चोपड़ा होना चाहिए। नीरज चोपड़ा पहले ऐसे भारतीय हैं जिन्होंने वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। ये जो 2023 का जो वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप कहाँ हुआ है, इसका स्थान हम लोग जान लेते हैं तो बुडापेस्ट है ना, बुडापेस्ट में हुआ है। और बुडापेस्ट का देश का नाम क्या है, हंगरी। अगर शहर के बात करें तो बुडापेस्ट और देश के बारे में बात करें तो हंगरी, ठीक है ना। इसका आयोजन हुआ है। आयोजन स्थल भी अक्सर एग्जाम्स में पूछा पूछता है। देखिए कुछ और इंफॉर्मेशन इससे हम लोग ले लेते हैं। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में है ना कोई भी तरह का पदक जीतने वाली जो प्रथम भारतीय जो खिलाड़ी थी उसका नाम था अंजू बॉबी जॉर्ज, अंजू बॉबी जॉर्ज। चलिए आप ऐसे समझिए, ये प्रथम भारतीय थी जिसने कि वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में पदक जीती थी। लेकिन नीरज चोपड़ा जो है वो 2022 में इन्होंने रजत पदक जीता था, सिल्वर जीता था, ठीक है ना, वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में। और 2023 में इन्होंने गोल्ड मेडल को जीता, यानी कि दो मेडल जीतने वाले ये एकमात्र भारतीय खिलाड़ी हैं। चलिए हम लोग बात करते हैं, यानी कि हमारा नाइन का आंसर क्या होना चाहिए, बी होना चाहिए। हम लोग क्वेश्चन नंबर टेन की ओर मूव करते हैं। एशियाई हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी 2023 का खिताब किस देश ने जीता? चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी का एक प्रमुख ट्रॉफी है, जैसे कि क्रिकेट में है फीफा है, सॉरी फुटबॉल में फीफा है, फुटबॉल में यूरो है, कोपा कप है, तो वैसे ही हॉकी का एक प्रमुख ट्रॉफी का नाम है चैंपियंस ट्रॉफी। तो पूछ रहा है क्या कि 2023 का चैंपियंस ट्रॉफी किस देश ने जीता है? ऑप्शन में है भारत, मलेशिया, पाकिस्तान और नेपाल। इसका जो राइट आंसर होना चाहिए बच्चों, क्या बता सकते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होना चाहिए भारत, ठीक है ना। भारत इसका विजेता रहा है 2023 के चैंपियंस ट्रॉफी का, और मलेशिया जो है ना ये उप विजेता रहा है, ठीक है ना। यानी कि भारत ने मलेशिया को हरा करके है ना चैंपियंस ट्रॉफी को जीता था। चलिए, तो इसका मतलब है कि 10 का राइट आंसर हमारा क्या होने वाला है? 10 का राइट आंसर हमारा ए होने वाला है। आइएगा, कह क्या कि हाल ही में किस भारतीय धाविका को डोपिंग के चलते चार वर्ष के लिए बैन कर दिया गया है? इस धाविका को डोपिंग के कारण चार वर्ष के लिए बैन किया गया है, तो इसका नाम है, पहले ऑप्शन देख लेते हैं, हिमा दास जो कि स्प्रिंटर है, दूती चंद, अन्नू रानी, इनमें से कोई नहीं। इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो दूती चंद होना चाहिए, ठीक है ना। दूती चंद को चार साल के लिए डोपिंग मामलों में इनको सही पाते हुए, ठीक है ना, इनको चार साल के लिए बैन कर दिया गया है। तो इलेवन का राइट आंसर हमारा बी होने वाला है। आइए नंबर ट्वेल्व में, किस देश ने फीफा महिला विश्व कप 2023 का खिताब जीता है? पूछ रहा है क्या कि किस देश ने फीफा महिला वर्ल्ड कप, माना पुरुष वर्ल्ड कप नहीं, फीफा महिला वर्ल्ड कप 2023 का खिताब जीता है, और ये जीतने वाले देश है स्पेन, ठीक है ना। स्पेन ने फीफा महिला विश्व कप 2023 का खिताब जीता इंग्लैंड को हरा करके। चलिए, इंग्लैंड को हरा करके। और ये फीफा महिला विश्व कप आयोजित कहाँ हुआ था, इसका आयोजन स्थल क्या था? तो आयोजन स्थल भी अक्सर पूछता है, थोड़ा सा देख लेते हैं इसका आयोजन स्थल। तो दो स्थल रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, ठीक है ना। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड ये दोनों मिल करके एक साथ इन्होंने इसका आयोजन किया था फीफा वर्ल्ड कप महिला के लिए। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? इसका राइट आंसर हमारा 12 का राइट आंसर सी होना चाहिए। आइए क्वेश्चन नंबर 13 में, निम्न में कौन साफ देशों का एक सदस्य देश नहीं है? साफ का मतलब क्या होता है भाई? है ना, साउथ एशियन, साउथ एशियन है ना football federation, South Asian football federation इसका पूरा नाम है ये, ठीक है ना। साफ में फुटबॉल खेला जाता है, ठीक है ना, ये देश आपस में फुटबॉल खेलते हैं। चलिए, तो कह रहे हैं कि इनमें से कौन सा सदस्य नहीं है, साफ देशों में कौन सा सदस्य नहीं है? चलिए, ऑप्शन में मालदीव, श्रीलंका, नेपाल और अफगानिस्तान। इसमें से बताना है कि कौन साफ देश का सदस्य नहीं है। तो बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है और इसका राइट आंसर अफगानिस्तान होना चाहिए। अफगानिस्तान पहले था सदस्य, लेकिन बाद में फिर हट गया। अभी इसके सदस्य सदस्य देशों में भारत है, पाकिस्तान है, है ना, मालदीव है, श्रीलंका है, नेपाल है, है ना, ये सभी के सभी जो है वो अभी के सदस्य देश है। चलिए, तो इसमें अफगानिस्तान एक सदस्य नहीं है, यानी कि हमारा थर्टीन का राइट आंसर हमारा डी होने वाला है। आइए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ। खेलो इंडिया महिला लीग का नया नाम क्या है? खेलो इंडिया महिला लीग का नाम चेंज किया गया है, तो नया नाम क्या दिया गया है? जागृति महिला लीग, अस्मिता महिला लीग, करे क्या किरण महिला लीग और बेटी महिला लीग। तो इसका जो नया नाम दिया गया वो है अस्मिता महिला लीग। ये अस्मिता जो वर्ड है ना, ये बहुत ही महत्व का वर्ड है। चलिए इसको थोड़ा सा देखा जाए। अस्मिता जो वर्ड है ना, ये बहुत ही महत्व का ये वर्ड है, ठीक है ना, अस्मिता। चलिए इसका ए फोर क्या होगा? अचीवमेंट, ए फॉर अचीविंग, आप ऐसे रख लीजिए अचीविंग। चलिए एस फॉर स्पोर्ट्स, चलिए इसके बाद एम फॉर क्या होगा? माइलस्टोन, एम फॉर माइलस्टोन। चलिए अब इसके बाद अब यहां पर एक, वो कोई बीच में वर्ड आएगा बाय इंस्पायरिंग, है ना, ये बहुत महत्व का ये वर्ड है और इसका फुल फॉर्म ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड एस्पायरिंग। चलिए इसके बाद अस्मिता है ना, वीमेन, एस्पायरिंग आप किसको कर रहे हैं? वीमेन को कर रहे हैं, ठीक है ना, थ्रू एक्शन, यही है अस्मिता, थ्रू एक्शन। तो जो अब आते हैं सवाल की तरफ, कह रहे कि खेलो इंडिया महिला लीग का नया नाम क्या दिया गया है? तो अस्मिता महिला लीग दिया गया है, यानी कि हमारा 14 का राइट आंसर हमारा क्या होने वाला है? बी होने वाला है। आइए क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ। वनडे विश्व कप इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले बल्लेबाज बने हैं, कौन बने हैं भाई?
ग्लेन मैक्सवेल, सूर्य कुमार यादव, विराट कोहली और डेविड वार्नर। इसमें से एक खिलाड़ी जो है वो सबसे तेज दोहरा शतक मारने का रिकॉर्ड बनाया है वर्ल्ड कप में, और वह है ग्लेन मैक्सवेल। अफगानिस्तान के खिलाफ तो इन्होंने एक तरह से चमत्कार ही कर दिया था, ठीक है ना, और ये काफी चर्चा में रहे थे। तो इसका मतलब है कि पंद्रह का राइट आंसर हमारा ए होगा। चलिए आते हैं नंबर सोलह में। भारत के किस स्टेडियम में महान खिलाड़ी, क्रिकेट खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण किया गया है? किस स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण, अनावरण किया गया है? चलिए देखते हैं ऑप्शंस क्या क्या है। Arun Jaitley stadium, Wankhede stadium, Brabourne stadium और ईडन गार्डन्स। तो बच्चों इसका जो राइट जवाब होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, कुछ गेस कर सकते हैं क्या? तो वह है वानखेड़े स्टेडियम, मुंबई, ठीक है ना। वानखेड़े स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर के प्रतिमा का अनावरण किया गया है। सोलह का आंसर जो होगा वो बी होगा। आइए हम लोग आते हैं नंबर आगे। कर के साहित्य के क्षेत्र में 2023 का नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले हैं, अभी थोड़ा देर पहले बात हुआ था, ठीक है ना। जॉन फॉस, जॉर्जी गोस्पोडिनोव, एंजेला रोडेल और इनमें से कोई नहीं। इसका जो राइट आंसर होगा वो जॉन फॉस होगा, ठीक है ना। जॉन फॉस को साहित्य के लिए 2023 का नोबेल अवार्ड दिया गया है। जबकि जो जॉर्जी हैं इन्होंने क्या जीता, अंतरराष्ट्रीय बुकर अवार्ड इनको मिला है, इनको अंतरराष्ट्रीय बुकर अवार्ड दिया गया है जॉर्जी को, ठीक है ना। चलिए ये हमें याद रखना है। तो जो आंसर है क्वेश्चन के अनुसार तो आंसर हमारा ए है, सत्रह का राइट आंसर ए होगा। जॉन फॉस को साहित्य के लिए 2023 में नोबेल अवार्ड दिया गया है। चलिए आते हैं नंबर 18 में। राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 के सर्वश्रेष्ठ राज्य की श्रेणी में किस राज्य को पुरस्कार दिया गया है? है ना, राष्ट्रीय जल पुरस्कार किस राज्य को दिया गया है, बस आप इतना समझ लीजिए। हरियाणा को, पंजाब को, हिमाचल प्रदेश को, मध्य प्रदेश को। किस स्टेट ने, कौन से राज्य ने जल का सबसे उचित प्रबंधन पर काम किया है? और वह है मध्य प्रदेश, है ना। मध्य प्रदेश को सर्वश्रेष्ठ राज्य के पुरस्कार दिया गया है। तो हमारा 18 का राइट आंसर जो होगा वो डी होगा। आइएगा 19 में करके कैटलिन कारिको तथा ड्रू विस्मैन को किस क्षेत्र में वर्ष 2023 का नोबेल पुरस्कार दिया गया है? विस्मैन और कारिको को किस फील्ड में नोबेल अवार्ड दिया गया है? भौतिकी के फील्ड में, रसायन के फील्ड में, शांति के फील्ड में और चिकित्सा के फील्ड में। इसका जो राइट आंसर होना चाहिए बच्चों, इसका राइट आंसर चिकित्सा होना चाहिए, ठीक है ना। चिकित्सा के फील्ड में ये कारिको और विस्मैन को नोबेल अवार्ड दिया गया है 2023 के लिए, यानी कि 19 का राइट आंसर हमारा क्या होना चाहिए, डी होना चाहिए। आप इसे खुद से हल करें, इसके बाद ही आप अपने आंसर को हमारे आंसर से टैली करें, इसको इसी तरह से मूवी की तरह ना देखें, ठीक है।
चलिए आते क्वेश्चन नंबर 20 में देखते हैं क्या है। निम्न में से किस देश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपने देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान प्रदान नहीं किया है? इसमें करने वाला का नाम नहीं बताना है, जिसने, जिस देश ने हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान नहीं दिया है उसको ट्रेस करना है, उसको खोजना है। चलिए, तुर्की, अफगानिस्तान, संयुक्त अरब अमीरात और बहरीन, ये सभी के सभी मुस्लिम देश हैं। ठीक है, मुस्लिम देशों ने बहुत ज्यादा संख्या में मुस्लिम देशों ने प्रधानमंत्री को अपने देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान इन्होंने दिया है, लेकिन तुर्की ने ऐसा नहीं किया है। इसका राइट आंसर तुर्की या तुर्की आप कहिए, है ना, टर्की, जिसको आप इंग्लिश में टर्की कहते हैं, इसने है ना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपने देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान नहीं दिया है। चलिए, बाकी तीनों अफगानिस्तान, संयुक्त अरब अमीरात, बहरीन, इन सभी ने, ठीक है ना, अपने देश का जो उनका सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, है ना, उस सम्मान को नरेंद्र मोदी को दिए हैं। तो इसका राइट आंसर तुर्की होना चाहिए। ट्वेंटी का राइट आंसर ए होगा। आइए ट्वेंटी वन में आते हैं। निम्न में से किसने बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब जीता है? ठीक है, चलिए आपको बताना है कि 2023 का जो मिस वर्ल्ड का, सॉरी मिस यूनिवर्स का खिताब किसने जीता है। चलिए, मोरे विल्सन, सेनिस पलासियोसिस, श्वेता शारदा और ताहिरा खान। इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो सेनिस पलासियोसिस होना चाहिए, ठीक है ना। ये आ, शारदा, श्वेता शारदा को हरा करके ये मिस यूनिवर्स बनी है 2023 के लिए, यानी कि हमारा 21 का राइट आंसर हमारा बी होगा। आइए 22 में, निम्न में से किस पुरस्कार को एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है? ये एक बहुत ही प्रतिष्ठित पुरस्कार है और इतना प्रतिष्ठित है कि एशिया का नोबेल पुरस्कार इसको कह दिया गया है। गांधी शांति पुरस्कार, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार होना चाहिए, ठीक है ना, जो कि फिलीपींस सरकार द्वारा प्रत्येक वर्ष दी जाती है। यानी कि हमारा 22 का राइट आंसर हमारा सी होगा। आइए 23 में देखते हैं। कि एबेल पुरस्कार, ठीक है ना, एबेल प्राइज किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्राइज है ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट पुरस्कार है और फेमस पुरस्कार है। क्षेत्र का, क्षेत्र के बारे में पूछा जा रहा है कि किस क्षेत्र में एबल पुरस्कार दिया जाता है। गणित के क्षेत्र में, एक्टिंग अभिनय के क्षेत्र में, खेलकूद के क्षेत्र में और सामाजिक सेवा के क्षेत्र में। तो इसका जो राइट आंसर होना चाहिए, एबेल पुरस्कार जो होता है ना, ये नॉर्वे सरकार इसको नॉर्वे देती है। ये कि कौन सा देश इसको प्रदान करती है? तो नॉर्वे इसको प्रदान करती है और इसका राइट आंसर है ना मैथमेटिक्स होना चाहिए। तो 23 का एबल पुरस्कार मैथ के फील्ड में दिया जाता है।
ठीक है, तो तेईस का राइट आंसर हमारा हमारा ए होना चाहिए। आते ट्वेंटी फोर में, करें कि शतरंज विश्व कप के फाइनल में पहुंचने वाले दूसरे भारतीय कौन बने हैं जो शतरंज विश्व कप के फाइनल में पहुंचे हैं? चलिए, कृष्णन शशि किरण, निहाल सरीन, आर प्रज्ञानंद और पेंताला हरिकृष्णा। बच्चों ये अभी जो लड़का था अभी कुछ समय पहले बहुत न्यूज में आया था, ये बहुत ही कम उम्र में ये वर्ल्ड कप चेस के फाइनल में पहुंच गया है। और वहां कार्लसेन, जो कि कार्लसेन है ना, कार्लसेन आप ऐसे समझिए कि मौजूदा समय में वो चैंपियन है, मैग्नस कार्लसेन है ना, पूरा नाम है इसका मैग्नस कार्लसेन, जो मौजूदा चैंपियन में, ये मौजूदा समय में चैंपियन है, तो इसको टक्कर दिया था फाइनल में, हालांकि वो फाइनल हार गया था। नाम है आर प्रज्ञानंद, है ना, आर प्रज्ञानंद जो है ये दूसरा भारतीय है जो कि विश्व कप है ना, शतरंज के विश्व कप के फाइनल में पहुंचा है। और इसने आ, किसके समक्ष खेला? तो मैग्नस कार्लसेन के समक्ष खेला, हालांकि मैग्नस जीत गया था, है ना, ये टूर्नामेंट जीत गया था। पहला भारतीय कौन है भाई जो कि शतरंज विश्व कप के फाइनल में पहुंचा? पहला भारतीय के अगर बारे में पूछा जाए तो विश्वनाथन आनंद, ठीक है ना, विश्वनाथन आनंद ये पहले भारतीय थे जो कि शतरंज विश्व कप के फाइनल में पहुंचे थे। दूसरा जो फाइनल में पहुंचने वाला व्यक्ति है वह है आर प्रज्ञानंद, यानी कि हमारा 24 का राइट आंसर हमारा सी होगा। चलिए, और ये शतरंज विश्व कप हुआ कहाँ है? आयोजन स्थल भी बहुत मायने बहुत मायने रखता है। इसका आयोजन बाकू, और बाकू कहाँ है? अजरबैजान में। देश का नाम है अजरबैजान, अजरबैजान, ठीक है ना, देश का नाम है अजरबैजान और जगह का नाम है बाकू, जहां पर ये शतरंज विश्व कप खेला गया था। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। करें कि यूएस ओपन, क्वेश्चन नंबर 25 को देखते हैं। यूएस ओपन 2023 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? महिला एकल का खिताब किसने जीता है? साबालेंका, कोको गॉफ, है ना, दोब्रो दोब्रोतस्की और राउट लिफ्फे, ठीक है ना। इसमें से एक का नाम बताना है जो कि यूएस ओपन 2023 लॉन टेनिस में इसने ट्रॉफी जीता है, तो कोको पॉल है, वो कोको पॉल है। यूएस ओपन 2023 जीतने वाली महिला कोको पॉल है, यानी कि 25 का राइट आंसर हमारा क्या होने वाला है? बी होने वाला है। आइए क्वेश्चन नंबर आते हैं 26 में। कह रहे क्या, इंटरनेशनल एम्मी अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? पहली भारतीय महिला जिसने कि एम्मी अवार्ड ग्रहण किया है और वो है, चलिए ऑप्शन को देखते हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर क्या क्या ऑप्शन है। रवीना टंडन, एकता कपूर, दीपिका पादुकोण और आलिया भट्ट। तो इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो एकता कपूर होना चाहिए, ठीक है ना। इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो एकता कपूर होना चाहिए। 26 का आंसर जो होगा वो बी होगा। आइए 27 में आते हैं। Asian games 2023 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं?
Asian games 2023 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? 104, 107, 109 और 113। तो राइट आंसर होना चाहिए 107, है ना। भारत ने Asian games 2023 में है ना 107 पदक जीते हैं और स्थान क्या है? फोर्थ रैंक कौन है? तो फोर्थ रैंक, रैंक फोर्थ और टोटल जो मेडल है वो 107 है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हमारा क्या होना चाहिए? 27 का राइट आंसर हमारा बी होना चाहिए। आइएगा 28 में करें कि आईसीसी पुरुष अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2024 का आयोजन किस देश में होगा, है ना। अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप का आयोजन किस देश में होगा, सवाल ये पूछा गया है। भारत में, दक्षिण अफ्रीका में, श्रीलंका में और ऑस्ट्रेलिया में। इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो दक्षिण अफ्रीका होना चाहिए। 2024 का जो अंडर 19 जो क्रिकेट जो विश्व कप होने वाला है वो दक्षिण अफ्रीका में होने वाला है। ये बहुत इंपॉर्टेंट ये वर्ल्ड कप है, ठीक है ना। सीनियर के बाद जूनियर के लिए ये सबसे इंपॉर्टेंट वर्ल्ड कप है। तो 28 का राइट आंसर हमारा बी होगा। आइए 29 में, एशियाई खेल 2023 में क्रिकेट में रजत पदक किस टीम ने जीता है? स्वर्ण नहीं पूछा गया, रजत पूछा गया है, ठीक है। एशियाई गेम 2023 में ना क्रिकेट को भी शामिल किया गया था, तो उसमें स्वर्ण पदक और रजत पदक और कांस्य पदक मिलेंगे। तो चलिए, रजत पदक किसने जीता? पाकिस्तान ने, बांग्लादेश ने, अफगानिस्तान ने और भारत ने। तो इसका जो राइट जवाब होना चाहिए वो अफगानिस्तान। अफगानिस्तान को सिल्वर मिला है भारत से, है ना। फाइनल में हारा नहीं था एक्चुअली, वो ड्रॉ हो, पानी के कारण रुक गया था। भारत का रैंकिंग अच्छा था इसलिए भारत को वो मेडल मिल गया। भारत ने इस टूर्नामेंट में स्वर्ण जीता, अफगानिस्तान ने सिल्वर जीता और बांग्लादेश क्या जीता? तो बांग्लादेश कांस्य जीता, ठीक है। और पाकिस्तान को कुछ भी प्राप्त नहीं हो सका। तो हमारा जो सवाल पूछ रहा है कि रजत पदक किसने जीता, सिल्वर किसने जीता है, तो आंसर अफगानिस्तान होना चाहिए। 29 का राइट आंसर क्या होगा बच्चों? तो सी होगा। आइए 30 में आते हैं। पैरा एशियाई खेल 2023 में पदक तालिका में भारत का क्या स्थान था, ना, ठीक है। अभी एशियाई खेल में तो भारत का चौथा स्थान था। पैरा जो एशियाई खेल है, ठीक है ना, पारा, पैरा उसको पारा इंग्लिश में कहते हैं, पारा जो एशियाई खेल है 2023 में, तो इसमें भारत का स्थान क्या था भाई? तीसरा, चौथा, पांचवा और दूसरा। इसका राइट आंसर होना चाहिए पांचवा, इसका राइट आंसर होना चाहिए पांचवा। तीस का राइट आंसर सी होगा। चलिए हम लोग आगे बात को लेके चलते हैं। 31 सवाल क्या आ रहा है, क्या 2026 का एशियाई खेल निम्न में से कहां आयोजित होंगे? अब हमारा जो नेक्स्ट एशियन जो गेम होने वाला है वो 2026 में। अभी जो हुआ था ये चीन में हुआ था, अभी जो हाल में जो ये गेम हुआ था ना ये चीन में हुआ था, आयोजन स्थल चीन था। पैरा वाला में भी ये जो पैरा जो एशियाई खेल हुआ है यहां भी चीनी है, चीन का दबदबा बहुत ज्यादा व्यापक हो गया है। चलिए सवाल ये पूछ रहा है कि 2026 का एशियाई खेल निम्न में से कहां आयोजित होगा? चलिए ऑप्शन दिया है भारत, दक्षिण कोरिया, जापान और वियतनाम। इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो जापान होना चाहिए। जापान के नागोया में ये 2026 में ये आयोजित होंगे, यानी कि 2026 में जो एशियाई गेम्स होंगे वह कहां होंगे? तो जापान में होंगे। 31 का राइट आंसर हमारा सी होगा।
आइए 32 में आते हैं। एशियाई खेल 2023 में भारत ने किस क्षेत्र में सर्वाधिक पदक जीते हैं? एशियाई खेल जो 2023 में हुआ है तो भारत ने किस फील्ड में सर्वाधिक पदक जीते हैं? निशानेबाजी, तैराकी, एथलेटिक्स और बैडमिंटन। किस फील्ड में सबसे ज्यादा पदक जीता गया है? तो वह है निशानेबाजी में, ठीक है ना। सात गोल्ड समेत, सात गोल्ड समेत टोटल 22 मेडल जीता गया है। यानी कि टोटल मेडल कितना जीता गया है? 22 मेडल जीतना जीता गया है, जिसमें कि सात मेडल गोल्ड मेडल है। निशानेबाजी में भारत ने आना अपना मतलब प्रभाव बना के रखा है। तो इसका मतलब है कि 32 का राइट आंसर हमारा क्या होना चाहिए? ए होना चाहिए। आइए क्वेश्चन नंबर 33 में आते हैं। अरे कि पारा एशियाई खेल 2023 में विश्व रिकॉर्ड बनाने वाले गुज्जर सुंदर सिंह का संबंध किस खेल से है? इन्होंने वर्ल्ड कप सॉरी इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है, ठीक है ना। पारा एशियाई गेम में इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया है। पूछा ये गया है कि ये किस खेल से संबंध रखते हैं? बैडमिंटन में, तैराकी में, भाला फेंक में और दौड़ में। तो इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो भाला फेंक में है ना। गुज्जर सुंदर सिंह का संबंध किससे है? तो भाला फेंकने में। तो गुज्जर सुंदर सिंह का संबंध किससे? तो भाला फेंक गेम से है। यानी कि हमारा 33 का राइट आंसर हमारा क्या होने वाला है? सी होने वाला है। आइए 34 में चलिए सवाल कर है कि दीपिका पल्लिकल और हरिंदर पाल संधू की जोड़ी ने एशियाई खेलों के किस गेम में स्वर्ण पदक जीता है? इन्होंने साथ मिलकर किस गेम में स्वर्ण पदक जीता है? बैडमिंटन में, स्क्वैश में, टेबल टेनिस में, लॉन टेनिस में। तो इसका राइट आंसर होना चाहिए स्क्वैश में, ठीक है ना। ये ये दीपिका पल्लिकल एक स्क्वैश प्लेयर है, यानी कि हमारा 34 का राइट आंसर हमारा क्या होना चाहिए? बी होना चाहिए। चलिए आते हैं 35 में। निम्न में से किस खिलाड़ी ने सबसे ज्यादा पुरुष एकल वर्ग में ग्रैंड स्लैम जीता है? इसने 24 ग्रैंड स्लैम जीता है, आप ऐसा समझिए, और अभी खेल रहा है, अभी वो रिटायर नहीं हुआ है, वो खिलाड़ी अभी खेल रहा है, रिटायर नहीं हुआ है। चलिए Roger Federer, Rafael Nadal, Pete Sampras और नोवाक जोकोविच। तो इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो नोवाक जोकोविच होना चाहिए, सर्बियन प्लेयर, ये सर्बिया का खिलाड़ी है जो कि अभी मैक्सिमम ये इसने 24 है ना, इसने मतलब कि ट्रॉफी को जीत लिया है, 24 ग्रैंड स्लैम को जीत लिया है। तो हमारा राइट आंसर होना चाहिए 35 का राइट आंसर क्या होना चाहिए? डी होना चाहिए। आइए 36 में आते हैं। करें कि 2024 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक आयोजित होंगे कहां पर? बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी तो 2024 से स्टार्ट हुआ है, ठीक है ना। तो पूछ ये रहा है कि 2024 के जो समर ओलंपिक्स हैं वो कहां पर होंगे? अमेरिका में, फ्रांस में, जर्मनी में और ऑस्ट्रेलिया में। बच्चों इसका राइट आंसर होना चाहिए फ्रांस में। फ्रांस अभी आयोजित करने जा रहा है ग्रीष्मकालीन ओलंपिक।
36 का राइट आंसर हमारा बी होगा। आइए 37 में 2026 में होने वाले फीफा विश्व कप फुटबॉल है ना, निम्न में से एक देश में आयोजित नहीं होंगे, वो आपको देश चुनना है जहां पर फीफा वर्ल्ड कप 2026 आयोजित नहीं होंगे। चलिए कनाडा, चीन, अमेरिका और मैक्सिको। बच्चों इसका राइट आंसर होना चाहिए चीन, ठीक है ना। ये जो तीनों जो उत्तरी अमेरिकी देश महादेश के जो ये देश हैं ये करने जा रहे हैं, है ना, ये तीन मिल करके एक साथ आयोजन करेंगे, कनाडा, अमेरिका और मैक्सिको, ठीक है। यानी कि हमारा जो सैंतीस का राइट आंसर क्या होगा, वो बी होगा। आइए नंबर अड़तीस में निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में जेसीबी पुरस्कार दिया जाता है? नाम थोड़ा अटपट है जेसीबी पुरस्कार, लेकिन बहुत ही बहुत ही प्रेस्टिजियस ये पुरस्कार है, उस क्षेत्र के लिए बहुत ही प्रेस्टिजियस पुरस्कार है। चलिए सेवा के लिए, खेलकूद के लिए, साहित्य के लिए और चिकित्सा के लिए। तो जो जेसीबी पुरस्कार दिया जाता है ये साहित्य के फील्ड में दिया जाता है, ठीक है ना, ये साहित्य के फील्ड में दिया जाता है। अड़तीस का राइट आंसर हमारा सी होगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं थर्टी नाइन में निम्न में से किस अभिनेत्री ने दादा साहब फाल्के पुरस्कार को नहीं जीता है? यानी कि तीन जीती है और एक नहीं जीती है, चार ऑप्शन में एक को पकड़ना है जिसको अभी तक दादा साहब फाल्के पुरस्कार नहीं मिला है। सुलोचना, वहीदा रहमान, आशा पारेख और हेमा मालिनी। बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, अभी तक किसमें से किस महिला को दादा साहब फाल्के पुरस्कार नहीं मिला है? तो वह हेमा मालिनी, बाकी तीनों को मिल चुका है, ठीक है। यानी कि हमारा 39 का राइट आंसर हमारा डी होने वाला है। आते क्वेश्चन नंबर 40 की तरफ। द फील्ड्स मेडल किस क्षेत्र में दिया जाने वाला एक प्रतिष्ठित पुरस्कार है? ठीक है, भौतिकी में, चिकित्सा में, साहित्य में और गणित में। तो इसका राइट आंसर गणित होना चाहिए, इसका राइट आंसर गणित होना चाहिए, ठीक है। यानी कि हमारा 40 का राइट आंसर डी होगा। तो बच्चों आज की इस वीडियो सेशन में हम लोगों ने टोटल 40 MCQ को देखा जो कि CRENT AFFAIRS से रिलेटेड थे। आप इन सारे MCQ को खुद से बनाएं, इसके बाद आप अपने आंसर शीट से, अपने आंसर शीट को हमारे आंसर शीट से मैच कर लें। आज की बात इतना ही। Thank you very much.